जैमातारी ब्रिया मिफ्रूम हर बार के तरह आज भी मापके लिए बहुत बड़ी अमेशा देख रहे हैं आज मैं आपको बताऊंगा जो भी व्यक्ति हमेशा सोचता है कि हमें सफलता ने मिलती जिन्दगी के अंदर जो बच्चे सोचती है कि स्टड़ी करने के बाद स्टड़ी पूरी होने के बाद उनके भागे का भागया उनके साथ नहीं दे रहा तो किसी को निराश होने के जुरूरत नहीं है आज मैं जो आपको उपाय बताऊंगा उन उपायों से करने से आपका भागया आपका साथ देगा जो व्यक्ति सोच लिया है कि स्टेड़ी करने के बाद उनको सफ़ता नहीं मिल ली जोब नहीं मिल ली है या एटूकेशन के बाद उनकी हर काम में रुकाफटे चल लिया है तो वो रुकाफ्टे अपने आप धीरे-धीरे से ठीक होनी शिरो जाएगी आज जो मैं आपको बाई बता रहा हूँ अगर आप अपने मन से, शर्दा से, दिल से अगर बाई अपने प्रमातमा का नाम लेकर करेंगे तो आपको वो बाई काफी जादा फैदा आपको देंगी अगर आपके यह वीडियो अच्छा लेके तो वीडियो के लाइक और शेयर जोड़ करें चैनल को सस्क्राइब करना ना बोले आज का पहला उपाई पहला उपाई यह है कि अगर आप हर अमावस्य के दिन आपके माता पिता या माता पिता अपने बच्चे का भाग्या बनाने के लिए अच्छा भाग्या दिलाने के लिए अगर आप एक वेप्ति का खाना बना कर सारे प्रिवार का हाथ लगवा कर प्रमात्मा का नाम लेकर अगर दरवेश या गाए को डालते हो तो आपके बच्चे के जीवन में कभी भी कोई समस्या देखने को नहीं मिलेंगी अब मैं आपको बता रहा हूं दूसरा पाए जो बच्चे सोचते हैं कि हमारा भागया कभी भी हमारा साथ नहीं दे रहा या हमारे हर बंते काम में रुकाफटे ही रुकाफटे आ रही हैं तो उनको हमेशा या हर रोच आपको हनमान चलीसे का पाट करना चाहिए हनमान चलीसे अगर आप एक बार तीन बार या दिन में साथ बार अगर आप पड़ते हो तो कभी भी आपके जीवर में कोई भी समस्या आगे खड़ी नहीं होगी आपके समस्य अपना ठीक होनी शुरू हो जाएगी अब आपको बता रहा हूं तीसरा पाई हर मंदलवार के दिन अगर आप बुंदी के लेड़ू लेकर या वेशन की बर्फी लेकर वह आपकी अपने शर्दा भावना है आप दोपीस लीजिए चा तो आपकी स्टड़ी के बाद कोई भी समस्य आपके जीवन में देखने को नहीं मिलेगी अगर किसी के जोब नहीं मिली तो जोब इस उपाई से आपको मिलने शुरू हो जाएगी अब आपको फौर्थ उपाई बता रहा हूं जिसे करने से कभी भी हमारे जीवन में समस्य नहीं आती अगर आप सात अंहाज मिलाकर सतनाजा मिलाक बनाकर हर रोज शाम के टैल चीजिए को अगर डारना शुरू करदे तो आपके जीवन में कभी भी बरकत के दरव से आपके जीवन में कभी भी ऐसी समस्या नहीं आएंगे जिससे आपका भाग्या आपका साथ ना दे अगर मैं आपको बता रहे हूं पांच माउपाई फिफ्ट पाई ये है कि हर शनीवार के दिन कोई भी वेक्ति अगर अपने काम को लेकर अपनी स्टडी के बाद अपनी सफलता को सोचने के बाद की सफलता उनके पैरों में नहीं आ रही है मिहत करने के बाद उनको अच्छा रिजल्ट नहीं मिल रहा तो एक नारियल दे कर नारियल आपने वो लिना है जिसके नदर पानी होता है जो माता के मंदिर में चड़ाये जाता है ब्राउन कलर जटा वळा ना रिये। अपने से साथ बार घुमा कर को लॉग बाइज। अगर आप माता के मंदिर या शीम मंदिर में रक कर आएंगे हर शन्य वार ऐसा उपाई आपने साथ शरीवार करना है उसके बाद आप महिने में एक शरीवार भी कर सकते हैं रख कर आएंगे तो आपने सोच कर रख कर आने जो आपके मन की विचार या आपके मन की इच्छ है तो आपकी समस्या अपना ठीक हो जाएगी अगर आप सबी यर्मे से कोई उपाई अगर आप दिल से करोगे तो कबी भी आपके जीवन में समस्या धेकने को नहीं मिलेगी हर बाद की तरह मैं आपको बोलता हूँ कि कोई में उपाई आप करें उपाई कोई छोटा या बड़ा नहीं होता अगर आप शर्दा भावना से करेंगे प्रमात्मा के उपर मिश्वास रख के करेंगे तो हर उपाया आपको जीवन में बदराव लेकर आ सकते हैं अगर आप यह वीडियो अच्छा लेगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें चैनल को सुस्क्राइब करना ना बुले चैन मता दी